हेलो दोस्तों आज हम यह लेनोवो आइडियापट एस 145 की को डिसेंबल करेंगे और उसकी कीबोड को चेंज करेंगे तो यहां पर मैंने जो है इस लैपटप की सारे स्क्रू को खोल लिया है अब देख सकते हैं थाके वीडियो ज्यादा लंबा ना हो जाए और यह रहा हमारा न्यू कीबोड जो हमने मगाया है अभी चलिये स्रू करते हैं ओmp занमात काल spirit दोगड़ा गलeने उहा हमार शड़ा की बड़़्ा सोष्छें लिए 네 यहता हाई बाल शड़्या वीडीवड़ा ट lässt वीड़ा शोड़ार अंचर बुड़को वीड़़ड़ जार कालिए कर दो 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 कर झाल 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 तो दोस्तों यह भी डिस्प्ले से अलग करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं यह सील्ड जो खौबर है यह फुरी तरीका से सील्ड है तो हमें इसे एक हटाना है उसके लिए हमें कुछ बतला नाइस के जरूरत पड़ेगी और आपके इतने सारे सील्ड को काटना है तो आप देख सकते हैं अब हमने सारे सील्ड हटा दिया है और यह हमारा यह देख से है यह पूप हो जाता है पूरी तरीका से अब जातने के बाद यहां पर रखुआ रहा है जो की बोड़ टाफ हुआ है इसे भी हटा देना है अब जो है हमें एक ड्यो की बोड़ लेना है जैसे इस तरीका से पूरा ना उस तरीक से हमें के करके तो आप प्लीज इस वलाश तक दिपते रहे अब जैसे जैसे फिटिंग हुआ था यह देखी जो सील्ड था हमें इसे भी उपर से लगा देना है अब ध्यान से देखते रहें और उस तरीका से आपको फिटिंग करना है झाल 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 झाल